जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। बहुत स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में हम कुछ टॉपिक्स को देखने वाले हैं जो कि अवध यूनिवर्सिटी BEd 2nd year के फर्स्ट पेपर में पूछता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, कई बार पूछा गया है और इससे सवाल तो आपको डेफिनेटली दो से तीन सवाल आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों टॉपिक ऐसा है जिसको आपने पहले भी पढ़ रखा है, टॉपिक ऐसा है जिसके बारे में आप आसानी से लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पे एक रिवीजन के तौर पे एक बार इससे गो थ्रू हो जाएंगे, बस एक बार इसको देखते हुए चलेंगे ताकि फिर से हमें ना कुछ वोकैब्स, कुछ शब्द भंडार, हमें कुछ चीज़ें क्लियर हो जाए, एक बार ध्यान में आ जाए ताकि हम आपको आसानी से आप एग्जाम में लिख सकते हैं। तो ये कोई ऐसा टॉपिक नहीं है जिसको बहुत रटना है या याद करना है, ये वो टॉपिक है जनरल सामान्य जो आप लिख सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा ये सवाल इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। अगर आप पिछले कई सालों के पेपर उठा के देखेंगे तो यकीनन इससे सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है, या आपके सिलेबस का हिस्सा है। मैं किसकी बात कर रहा हूँ दोस्तों? मैं बात कर रहा हूँ Education administration management and environmental studies. आपको पता है लास्ट का आपको दो यूनिट इसी से संबंधित है। जैसे हम बात क्या करेंगे दोस्तों, पहली बात तो पर्यावरण शिक्षा, इन्वायरमेंटल एजुकेशन, इन्वायरमेंट का अर्थ क्या होता है, परिभाषा, प्रमुखता, तो इस तरीके के सवाल पूछते हैं। तो यहाँ से आपको कुछ हेडिंग मिल जाएगा, उस हेडिंग के आधार पर आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं। उसके अलावा योग क्या होता है, पाठ्य सहगामी क्रियाएं क्या होती हैं, ठीक है, स्वास्थ्य शिक्षा क्या है भाई, स्वास्थ्य क्या है, स्वास्थ्य शिक्षा क्या है, इस तरीके से सवाल आपसे पूछे जाते हैं। बैलेंस डाइट, संतुलित आहार और समय सारणी के सिद्धांत, टाइम टेबल्स कैसे बनाते हैं, क्या इसके प्रिंसिपल कॉन्सेप्ट होते हैं। तो यहाँ से आपको लगभग एक दो तीन चार पाँच छः टॉपिक यहाँ से आपको मिलेंगे और इन छः टॉपिक्स में से आपको कम से कम दो टॉपिक आपको एग्जाम में कंफर्म देखने को मिलेंगे। आठ नंबर और पंद्रह नंबर तक में पूछा जाता है। तो बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं और सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि पर्यावरण मतलब इन्वायरमेंट क्या होता है। आपको पता है इन्वायरमेंट, हम जैसे हम बैठे हैं यहाँ पे, हम जो भी चीज़ें आसपास से घिरी हैं वो एक पर्यावरण का हिस्सा है, वो एक एक इन्वायरमेंट का हिस्सा है। अब इसको लिखेंगे कैसे, ज़रा फटाफट से हम देखते हुए चलते हैं। ओके चलिए देखिए, पर्यावरण शब्द जो है दोस्तों वो दो शब्दों से मिलकर बना है, परि और आवरण। परि का अर्थ होता है चारों तरफ और आवरण का अर्थ होता है ढका हुआ। इस प्रकार पर्यावरण शब्द का अर्थ हुआ कि हमारे आसपास जो भी चीज़ें हैं जिससे हम ढकी होती हैं उसे ही हम पर्यावरण कहते हैं। थोड़ा सा और इसको एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। मैं मैंने कहा ना ये वो टॉपिक है जो आप इसको पढ़ रखें। अब मान लीजिए मानव के चारों ओर फैला हुआ वातावरण या आवरण को की परिधि मानी जाती है। मानव जन्म से लेकर मृत्यु तक पर्यावरण में रहता है और यह व्यक्तिगत एवं सामाजिक क्षेत्रों का विकास करता है। यदि उसे अच्छा वातावरण दिया जाए तो वो आदर्श मानव और स्वस्थ नागरिक रूप में बन जाता है, और अगर अच्छा वातावरण, अच्छा पर्यावरण नहीं मिला तो वो क्या होता है, स्वस्थ मानव नहीं बन पाता। व्यक्ति के चारों ओर से ढकने वाला आवरण ही क्या कहलाता है दोस्तों, पर्यावरण कहलाता है, बाकी और कुछ नहीं है। परिभाषा जरूर लिखिएगा, दो तीन परिभाषा जो आपसे याद हो सके उसको कोट कर दीजिएगा। जैसे यहाँ पे एक परिभाषा है, रॉस ने कहा था कि पर्यावरण या वातावरण वह बाह्य शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। कॉकवर्ट्स ने कहा था हार्ट्स हर्स की पर्यावरण इन सभी बाहरी दशाओं और प्रभावों का योग है जो प्राणी के जीवन तथा विकास पर प्रभाव डालता है। वैसे डॉक्टर डेविज ने कहा था कि मनुष्य के संबंध में पर्यावरण से अभिप्राय भूतल पर मानव के चारों ओर फैले उन सभी भौतिक स्वरूपों से है जो वह निरंतर, जिससे वो निरंतर प्रभावित होते हैं, जिसके वो निरंतर प्रभावित होते हैं। भौतिक स्वरूप, जितने भी भौतिक स्वरूप चीज़ें हैं, या मिट्टी हो गई, हवा हो गई, जल हो गई, ऑक्सीजन हो गई, जो भी चीज़ें हैं जिससे हम घिरे हुए हैं और जिससे हम प्रभावित होते हैं, वो क्या है, पर्यावरण का हिस्सा है। कोई मुश्किल है? कोई मुश्किल नहीं। अब आइए, हेडिंग यहाँ से एक और आपको मिल जाएगा, पर्यावरण के अंग। पर्यावरण के अंग डाल के आप इन तीन चीज़ को लिखेंगे कि पर्यावरण के अंग में कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं। भाई ज़मीन से जुड़ी हुई चीज़ें, स्थल, जल और वायु, ये सभी क्या है, पर्यावरण के अंग हैं। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन आप कर सकते हैं अगर लॉन्ग में पूछता है तो, बाकी अगर आठ नंबर में पूछता है तो इसी तरीके से हेडिंग डालते हुए चले जाइए। अब कुछ तत्व होते हैं, कुछ दोस्तों फैक्टर्स होते हैं जो इसमें शामिल होते हैं, जिसमें पहला है जैविक तत्व, वो तत्व जिनके अंदर जान नहीं होती, अजैविक। और दूसरा क्या हो जाएगा दोस्तों, दूसरा हो जाएगा वो जैविक जिनके अंदर जान होती है। अब जैविक तत्व कैसे, जैसे जलवा, जैसे क्लाइमेटिक फैक्टर, क्लाइमेटिक फैक्टर्स कौन कौन से होंगे, जैसे मान लीजिए सूर्य प्रकाश, ऊर्जा, तापमान, हवा, वर्षा, ह्यूमिडिटी, वायुमंडलीय गैस, ये सारी चीज़ें भी क्या हैं आपके पर्यावरण के तत्व हैं। जल स्थल स्तर पे पाई जाने वाली जैसे उच्च ढाल, पर्वत, दिशा आदि। या पानी की बात करें तो सागर, झील, नदियाँ, भूगर्भ जल आदि। वहीं अगर मिट्टी की बात करें तो कई तरीके की मिट्टी होती है, मिट्टी के अंदर भी जल पाई जाती है। ये सारी चीज़ें पर्यावरण के अजैविक तत्व जिनके अंदर जान नहीं होती। वैसे ही मान लीजिए पठ धात्विक खनिज, ऊर्जा खनिज, उर्वरक, धातु, ये सारी चीज़ें और तटीय, मध्यदेशीय, पर्वतीय आदि, ये सारी चीज़ें क्या हो गई, पर्यावरण के हिस्सा हो गए जिनके अंदर जान। देखा आपने, मैं कुछ नहीं करना है, पर्यावरण के तत्वों में दो हेडिंग डाल दीजिएगा, जैविक और अजैविक। अजैविक में इन सारी चीज़ों को लिख लीजिएगा, कोई जरूरत नहीं कि सारे लिखना है, जो भी आपसे हो सके उन सबको लिखिएगा। ठीक है, तो ये सब क्या थे, अजैविक जिनके अंदर जान नहीं। वही जैविक तत्वों की बात करें, वो फैक्टर जिनके अंदर जान होती है और पर्यावरण का हिस्सा होती है, जैसे वनस्पति, जीव जंतु, मानव एवं सूक्ष्म जीव आते हैं। पर्यावरण के जैव एवं अजैव तत्व समूह अपनी विशेषता के अनुसार पर्यावरण का निर्माण करते हैं। क्योंकि ये आपस में जुड़े हुए रहते हैं, अतः इनमें होने वाले परिवर्तन का व्यापक प्रभाव एक दूसरे पे पड़ता है। ये सब आपस में क्या होते हैं, जुड़े हुए रहते हैं। ठीक है, चलिए, जैसे मान लीजिए बारिश, बारिश से पेड़ पौधे जुड़े हैं, हम इंसान जुड़े हैं, नदियों से हम सब इंसान जुड़े हैं, तो सारी चीज़ें क्या हैं, एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं। अब यहाँ तक आप बहुत आसानी से कर लेंगे। अब आइए थोड़ा सा इंपॉर्टेंस, थोड़ा सा और लाइट इस पर डालेंगे, उसके बाद हम वीडियो को आगे लेके चलेंगे। अब बात कर लेते हैं पर्यावरण शिक्षा। इस तरीके से सवाल आपसे पूछ देगा कि पर्यावरण शिक्षा पे क्या प्रकाश डालिए। ये जो कोर्स है ना दोस्तों, इसको ज़रा आप कोशिश करिएगा कि याद कर लीजिए। पर्यावरण शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा मानव समाज में पर्यावरण के प्रति जागरूकता, ज्ञान, कौशल, अभिवृत्ति एवं मूल्यों का विकास किया जाता है। ये किसने कहा था? लक्ष्मीधर ने कहा था कि पर्यावरण शिक्षा क्या है भाई, एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा समाज में हम क्या करते हैं, पर्यावरण के प्रति जागरूकता, ज्ञान, कौशल, इन सभी मूल्यों का विकास करते हैं जो पर्यावरण सुधार और संरक्षण में सहायक हो सके, हम पर्यावरण को बचा सके, संरक्षित कर सके, पर्यावरण को बेहतर बना सके। ठीक है, इसी को बेहतर बनाने वाली क्या है, एक प्रक्रिया है पर्यावरण शिक्षा। अब आइए सिमिलरली पर्यावरण शिक्षा के बारे में थोड़ा सा अगर और आप अपने शब्दों में लिखना चाहें तो यह एक उस विशेष शिक्षा है जो जन समुदाय को पर्यावरण की जानकारियाँ देती हैं, पर्यावरण के बारे में हमें परिचित कराता है, हमें ज्ञान कराता है, बोध कराता है, पर्यावरण की कठिनाइयों को हमें जानने के लिए कहता है और उसको हल करने के लिए मार्ग ढूंढता है, निवारण के लिए मार्ग ढूंढता है। भविष्य में जो भी कठिनाइयाँ आ सकती हैं उसे, जैसे मान लीजिए क्लाइमेट चेंज में आप देखेंगे ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि फ्यूचर में इंडिया का टेम्परेचर फिफ्टी प्लस जाना है। भाई ये ये हम देख के बता सकते हैं, तो इससे हम कैसे रोक सकते हैं? ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाकर, ठीक है, इंडस्ट्रियलाइज को रोक के ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे प्रकृति के करीब जाके हम इस चीज़ को रोक सकते हैं, ठीक है। पर्यावरणीय शिक्षा मानव को पर्यावरण के जन चेतना को जागरूक करती है और मानव के जो आचरण है, मानव के जो व्यवहार है, उसको सुधार करने के लिए कि ज्ञान देती है, सुधार करने की बात कहती है कि भैया प्रकृति के साथ मत खेलो, प्रकृति का खिलवाड़ मत करो। अब पर्यावरण शिक्षा के उद्देश्य से हेडिंग डाल दीजिएगा और बस लिखते जाइएगा कि पर्यावरण के अभी तक जो भी आपने समझा, पर्यावरण के महत्व को समझना, जन सामान्य तक पहुंचाना ही पर्यावरण शिक्षा का उद्देश्य है, ठीक है। पर्यावरण के जो भी फैक्टर्स हैं, पद्धत हैं, जो भी, उनको क्या करना है दोस्तों, उसके बारे में जानना कि पर्यावरण क्या है भाई, एक गिफ्ट है। डेफिनेटली नेचर हमारे लिए एक गिफ्ट है, ठीक है। अगर अभी कभी मौका मिले ना तो नेचर, मतलब मुझे तो पर्सनली प्रकृति बहुत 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 अच्छी लगती है। आप बिल्डिंग्स, मोनूमेंट्स जो घूमते हैं, जैसे ताजमहल आप घूमेंगे और लाल किला आप घूमेंगे, इसके बजाय आप कभी ऐसी जगह पे जाइए जहाँ पे पानी बह रहा हो, जहाँ पे नदियाँ हो, झरने हो, जहाँ पेड़ हो, पौधे हो, पहाड़ हो, आप उससे बेहतर यहाँ फील करेंगे, ठीक है। तो मकान से या बिल्डिंग से ज़्यादा खूबसूरती, खुशी आपको और सुकून आपको प्रकृति देगी, पर्यावरण देगी। पर्यावरण समस्या की जानकारी देना पर्यावरण शिक्षा का उद्देश्य है। पर्यावरण को बचाना, उसको संरक्षित करना, उसे उसे बेहतर बनाना, ये सब क्या है, पर्यावरण शिक्षा का उद्देश्य है। पर्यावरण के घटक आपस में अंतर संबंध है, ऐसा नहीं कि मतलब अंतर संबंध का मतलब पेड़ कटने से हमारा क्या नुकसान है, ऐसी बात नहीं है, पेड़ से ही हम हैं, हम एक दूसरे से संबंध, इस चीज़ को जानना, इस चीज़ को समझना, ठीक है। पर्यावरण के संतुलन को विचलित करने वाले कारकों की जानकारी देना, पर्यावरण का बैलेंस अगर कोई बिगड़ रहा है तो पर्यावरण के प्रति जागरूकता उत्पन्न करना, पर्यावरण को समझने के कौशल एवं अभिवृद्धि विकास करना, पर्यावरण की गुणवत्ता को बनाए रखने की समझ का विकास करना, व्यवहारिक कार्यों के लिए जन समुदाय को लाना, सभी बच्चे, सभी लोगों को इस कार्य के लिए जागरूक करना, लाना, ये भी क्या है, पर्यावरण शिक्षा का हिस्सा है। चलिए लास्ट पॉइंट है, उसके बाद पर्यावरण शिक्षा ऑलमोस्ट खत्म होगी। वो क्या है दोस्तों कि पर्यावरण शिक्षा की प्रकृति क्या है, तो भैया देखिए विश्वव्यापी है। ऐसा नहीं कि अगर हम इंडिया में पर्यावरण को ठीक कर लें और पड़ोसी पड़ोसी देश नेपाल अपना ख़राब कर ले तो हमें फ़र्क नहीं, वो हमें भी फ़र्क पड़ेगा, ठीक है।
विश्व बंधुता की प्रेरणा देती है, एक साथ मिलकर कार्य करने की बात करती है, एक अनुशात्मक रूप का धारण करती है और एक यह एक सामाजिक प्रक्रिया है। तो यहाँ तक आपने पर्यावरण शिक्षा के अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य, प्रकृति देख लिया, पर्यावरण क्या होता है, बस यहीं से आपको बना के लिख देना है और इससे ज़्यादा बहुत डीप मतलब क्या ही है पर्यावरण शिक्षा, तो यही है। समझ में आ गई बात, इतना ही लिखना है आपको। एग्जाम दे रहे हैं अपना, आपके पास भी लिमिटेशन होती है पेजेस की और टाइमिंग की। अगला टॉपिक देखते हैं, योग क्या है। योग आप में से कितने लोग योग करते हैं? मैं तो पर्सनली करता हूँ, योग मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है। देखिए योग क्या है, स्वस्थ जीवन जीने की एक कला है, ठीक है। मन शरीर के बीच में सामंजस्य स्थापित करना, मन और शरीर के बीच में सामंजस्य स्थापित करना योग का कार्य है। भारतीय ज्ञान परंपरा योग का बहुत महत्व है। प्राचीन काल से ही हमारी जीवन शैली का एक अंग रहा है योग। आज योग सभी को अपनी ओर आकर्षित करता है, ठीक है, बात सही। योग की कुछ परिभाषाएं देख लेते हैं। योगोचित वृत्ति निरोधक, मन की जो चंचलता है उसको रोकना योग है। चित्त की वृत्तियों का निरोध ही योग है, अर्थात मन की चंचलता को रोकना ही योग है। अब मन की चंचलता कई तरीके से हो सकती है ना, एक ऑपोजिट जेंडर के प्रति अट्रैक्शंस भी होता है, और एक होता है कि you know अपने जबान पे खाने पे कंट्रोल ना रखना, ये भी एक मन की चंचलता, हालांकि आपके सेहत के लिए सही नहीं है वो फास्ट फूड खाना, मगर आप फिर भी खा रहे हैं। तो योग चूंकि आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करेगा, तो आपको लगेगा कि नहीं क्या हमारे शरीर के लिए बेहतर है, क्या हमारे शरीर के सही नहीं है, क्या हमारे समाज के लिए हमारे लिए सही है, स्वास्थ्य के लिए सही है। तो मन की चंचलता को, मन की वृत्तियों को रोकना ही क्या कहलाता है, योग कहलाता है। और भी कुछ परिभाषाएं देख लेते हैं। जैसे गुरु ग्रंथ साहिब ने कहा था कि निस्वार्थ भावना से कर्म करना ही सच्चे धर्म का पालन करना ही वास्तविक योग है, ये भी एक योग है। पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी के अनुसार जीवन जीने की कला योग है, ठीक है। योग समाधि, महर्षि व्यास ने योग को परिभाषित करते हुए कहा है कि योग का नाम समाधि है, जिसका भाव यह है कि समाधि द्वारा जीवात्मा उस सत्य चित्त आनंद स्वरूप ब्रह्म का साक्षात्कार करे, वही योग है, मतलब ईश्वर को पा लेना ही योग है। महाउपनिषद के अनुसार मन के संवेगों पर नियंत्रण ही योग है, वही मन की वृत्तियों पर योग है। महर्षि अरविंद के अनुसार, महर्षि अरविंद के अनुसार जीवन को बिना खोए भगवान की प्राप्ति ही योग है। तो इस तरीके से परिभाषा आप योग के बारे में लिखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछता है, ठीक है। अब योग के लाभ क्या होंगे, कई फायदे हैं योग के लाभ के, ठीक है। योग से क्या है भाई, आपका शरीर, मन, आत्मा, हर एक चीज़ पवित्र होता है, बहुत ही शुद्ध होता है। तो लाभ में आप खुद से लिखेंगे, जैसे मन की शांति। योग केवल हमारे शरीर की मांसपेशियों को ही बेहतर नहीं बनाता, हमारे मन को भी शांत करता है, ठीक है। योग से क्या होता है, इंसान तनाव से राहत मिलती है, बेहतर नींद आती है, भूख, पाचन, ये सारी चीज़ें बेहतर होती हैं, ठीक है। मन की शांति, तनाव मुक्त जीवन, इंसान टेंशन फ्री रहता है, रिलैक्स रहता है, ठीक है। ईश्वर की प्राप्ति, शरीर की थकान की कमी, ठीक है दोस्तों, और ये हमारा रोग मुक्त शरीर हो जाता है योग से। योग और हर एक चीज़ के लिए अलग-अलग योग होता है। जैसे मान लीजिए आपके बाल झड़ रहे हैं तो उसके लिए अलग योग है, हड्डियों में कहीं प्रॉब्लम है तो योग से फ़ायदा होता है। मैं योग पे यकीन करता हूँ, मैं यकीन करता हूँ कि योग एक अच्छा एक्सरसाइज है, व्यायाम है, इससे यकीनन शरीर को लाभ मिलता है, फ़ायदा होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। वज़न पर काबू आप योग से कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब एक और स्वास्थ्य शिक्षा क्या है, अभी हमने पर्यावरण शिक्षा देखा, योग देख देखा, पर्यावरण, पर्यावरण शिक्षा, योग, अब आया स्वास्थ्य शिक्षा। देखिए ये मैंने आपको शुरू में कहा था कि जनरल टॉपिक है, ऐसे ही बात करते हुए चलेंगे और आपका बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। स्वास्थ्य शिक्षा और स्वास्थ्य क्या है भाई? देखिए स्वास्थ्य शिक्षा ही है स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करना, लोगों को सचेत करना। तो ये शिक्षा की एक शाखा है जो शारीरिक और मानसिक से संबंधित है, जो आपको फिट रहने, अच्छा खाने, शराब और धूम्रपान से बचने के महत्व के बारे में जान जानने में मदद करने करती है। स्वास्थ्य शिक्षा हमारे स्कूल का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। स्वास्थ्य शिक्षा एक स्वास्थ्य जीवन शैली को बढ़ावा देने और लोगों को यह शिक्षित करने के एक प्रभावी तरीका है कि वो अपना स्वास्थ्य कैसे ध्यान दें, वो अपने आप को कैसे स्वस्थ बनाए। अब इसके उद्देश्य क्या हो सकते हैं भाई? एक बालक की स्वास्थ्य संबंधी आवश्यकताओं को समझना, बालक को बताना उसके स्वास्थ्य के बारे में, स्वास्थ्य को देखभाल तथा मार्गदर्शन करना, हर बच्चे के स्वास्थ्य स्तर की जांच करते रहना, त्रुटियों तथा आवश्यकताओं से बचाव करना, संक्रामक तथा अवस्थाओं की पहचान करना, सुधार करना, बच्चों के उच्चतम स्वास्थ्य के लिए प्रेरित करना, विद्यालय में एक अच्छा पर्यावरण करना। स्वास्थ्य शिक्षा का उद्देश्य क्या हो सकता है? बच्चों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करना, बच्चों को जो स्वास्थ्य से रोकती हैं उसके उससे रोकना, जिससे स्वास्थ्य उनका प्रभावित होता है उसको ज्ञान कराना, स्वास्थ्य गलत दिशा में ले जाने की चीज़ों को रोकना, ये स्वास्थ्य शिक्षा के बारे में हो सकती है। एक अच्छा वातावरण बनाना, एक अच्छा माहौल बनाना, कहीं कोई ऐसा बच्चा तो नहीं किसी संक्रामक रोग से ग्रसित हो, क्योंकि संक्रामक रोग एक दूसरे के से दूसरे में फैल जाएंगे, तो इन सब की जानकारी लेना। अभी आएगा संक्रामक रोग भी आएगा, बट फिलहाल देख लेते हैं संतुलित आहार, जिसको हम बैलेंस डाइट कहते हैं। इसी तरीके से छोटे छोटे टॉपिक है दोस्तों, घबराना नहीं है, ये पूछे जाने वाला सवाल है, आप ये मत सोचिएगा कि आप क्या पढ़ रहे हैं, बस एक बार देखते हुए चलिए। और ये ऐसा है कि एक ही बार देखेंगे, एक बार अभी देख लीजिए, फिर एग्जाम से पहले एक बार मन करे तो देख लीजिएगा, या फिर पॉइंट कुछ समझ में आए तो लिख लीजिएगा, बस हो गया। ऐसा आहार जिसमें सभी प्रकार के महत्वपूर्ण पोषक तत्व, चाहे आपका कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, खनिज, प्रोटीन, फैट, सभी संतुलित रूप में मौजूद हो। इसीलिए पहले के ज़माने में क्या करते थे लोग, खाने के बाद एक गिलास दूध पिलाते थे, क्योंकि दूध से क्या होता है, आपकी सभी पौष्टिक क्या होते हैं उसकी पूरी हो जाती है। ठीक है, तो संतुलित आहार उसे ही कहते हैं कि प्रॉपर तरीके से उसमें कार्बोहाइड्रेट भी हो, विटामिन भी हो, प्रोटीन भी हो, खनिज भी हो, फैट भी हो, सभी चीज़ें मौजूद हो। संतुलित आहार को संतुलित भोजन भी कहा जाता है और इस प्रकार के आहार हमारे शरीर को हमेशा स्वस्थ रखने में हमारी मदद करते हैं। यदि संतुलित आहार को सरल भाषा में समझाया जाता है तो यह पाएंगे कि संतुलित आहार वो है जिसमें शरीर के लिए आवश्यक सभी पोषक तत्व मौजूद हो, उचित मात्रा में मौजूद हो, सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में मौजूद हो, यही क्या है, संतुलित आहार है। कैसे भाई? जैसे कार्बोहाइड्रेट कुल कैलोरी कैलोरी का 60 से 70 प्रतिशत हो, प्रोटीन 10 से 12 प्रतिशत हो और फैट 20 से 25 प्रतिशत हो। ठीक है, चलिए संतुलित आहार से लाभ क्या है भाई? बैलेंस डाइट से प्रॉपर करने से आपकी क्या लाभ है? पहले तो आपका स्वास्थ्य सही रहेगा, ठीक है, भोजन ऊर्जा बढ़ाता है, आपके शरीर के कार्य करने में सुधार होगा, प्रतीक्ष प्रतिरक्षण, प्रतिरक्षण का मतलब यू नो आपको डब्ल्यू बी सी आपने सुना होगा कि हमारे शरीर, वास्तव में हमारे शरीर में ही हमारे बीमारियों से लड़ने की ताकत होती है। दवाइयाँ क्या करती हैं, उस ताकत को थोड़ा बढ़ा देती हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको, लेट सपोज आपको बुखार हो गया, तो बिना दवा खाए भी आप सही हो सकते हैं अगर आपके अंदर दैट डब्ल्यू बी सी, वो जो प्रतिरक्षण प्रणाली है वो मजबूत है तो वो ठीक कर सकती है। कमज़ोर है तो आपको दवा खाना पड़ेगा, फिर वहाँ से वो प्रतिरक्षण प्रणाली जो है वो मजबूत होगी, फिर वो बीमारी, वो बुखार के वायरस को या बुखार के जो भी कारक हैं उसको ख़त्म करेगी, ठीक है। तो स्वस्थ आहार क्या करती है, उसी प्रतिरक्षण प्रणाली को, जो सपोर्ट सिस्टम है आपका, उसको मजबूत करती है, ठीक है। वजन बढ़ने से रोकता है, अन्य भी बहुत सारे लाभ हैं। संतुलित आहार आपके पोषक संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। संतुलित आहार पोषक तत्वों की कमी से बचने वाले आवश्यक, मान लीजिए किसी को आपने अक्सर देखा है आयोडीन की कमी से बीमारी होती है, ग्लूकोज की कमी से या फिर फैट की कमी से, कार्बन, तो इन सब की बीमारियों से जो कमी से जो बीमारियां होती हैं, तो उस पोषक तत्वों की पूर्ति करता है बैलेंस डाइट। कुछ बीमारियों को रोकता है, उनके उपचार करता है। स्वस्थ भोजन से मधुमेह, कैंसर, हृदय रोग जैसी बीमारियां नहीं होती हैं, ठीक है। इससे ब्लड प्रेशर भी सही रहता है। तो ये हो गई कुछ लाभ, और भी आप लाभ देख सकते हैं, जैसे कि आ, एक विशेष प्रकार का आहार पालन करने के लक्षण को कम किया जा सकता है, बीमारी स्थिति को बेहतर प्रभावित। आप क्या करेंगे, ऊर्जावान महसूस करेंगे ना, एनर्जेटिक फील करेंगे, ठीक है। तनाव में लड़ने में मदद मिलेगी, आपको एनर्जी मिलेगा। और क्या है दोस्तों, पोषक तत्व के अलावा व्यक्तियों के बीच संबंधों को सुविधाजनक बनाने में मदद करता है। ये सारी चीज़ें टॉपिक है जो है क्या था, बैलेंस डाइट मतलब संतुलित आहार के फायदे। We have a few points more, like हमारे पास थोड़ा सा और पॉइंट है, लाइक कौन सा पहला है संक्रामक रोग, इन्फेक्शियस डिजीज़ क्या होता है ये देख लेंगे, उसके बाद एक और टॉपिक रहेगा, फिर इसके वीडियो को समाप्त करेंगे। तो इन्फेक्शियस डिजीज़ भी आपसे पूछा हुआ सवाल है, ये क्या होता है आप सबको पता है ना कि एक जीव से दूसरे जीव में फैलने वाली बीमारी। संक्रामक रोग का तात्पर्य ऐसे रोग से है जो एक जीव या एक दूसरे इंसान से दूसरे जीव में फैलता है। इस प्रकार के रोग किसी न किसी रोग जनित कारक, किसी सिस्ट, किसी मीडियम के माध्यम से एक से दूसरे तक पहुंच जाते हैं, जैसे प्रोटोजोआ, यीस्ट, बैक्टीरिया, वायरस इत्यादि। जैसे अभी कोरोना आया था तो वो वायरस से फैलता था, ठीक है, के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलकर उसे संक्रमित करता है। मलेरिया, टाइफाइड, चेचक, इन्फ्लुएंजा, कोरोना, ये क्या है, एक इन्फेक्शियस डिजीज है। ये क्या है भाई, एक संक्रामक रोग है। अब आइए एक टॉपिक है समय सारणी देख लेते हैं, उसके बाद आई थिंक ये वीडियो को समाप्त करने का समय आ जाएगा, ठीक है। समय सारणी देख लेते हैं। समय सारणी टाइम टेबल क्या है भाई, टाइम टेबल होता क्या है इसके बारे में देख लीजिए। तो देखिए, प्रत्येक विद्यालय में विभिन्न विषयों का शिक्षण कार्य, खेलकूद, पाठ्य सहगामी क्रियाएं, विभिन्न प्रायोगिक कार्यक्रम, साहित्यिक एवं सांस्कृतिक गतिविधियां, अनेक क्रियाएं चलती हैं। एक विद्यालय में तमाम तरह की गतिविधियां चलती हैं। कौन कौन सी चलती हैं भाई?
शिक्षा कार्य होता है, खेल कूद होता है, तमाम प्रकार की गतिविधियां चलती हैं। तो टाइम टेबल क्या करता है दोस्तों, टाइम टेबल विद्यालय की हाँ, टाइम टेबल की दैनिक कार्यों को योजनाबद्ध रूप से संचालित करने के लिए क्या करता है, प्रपत्र देता है। टाइम टेबल हमें क्या करता है, आपको एक सीक्वेंस देगा कि किसके बाद से कौन कार्य करना है, कब क्या होना चाहिए। तो एक क्रमबद्ध है आपके सभी कार्यक्रम को एक सीक्वेंस वाइज एक प्रपत्र है, सूची है, एक टेबल है, जिससे आपको ये पता चलता है कि किस समय पे कौन सा आपको कार्य करना है। समय सारणी के समन्वय के एक अर्थ के लिए कहा जाता है कि विद्यालय की जिस योजना, तालिका या चार्ट के अनुसार प्रतिदिन के निर्धारित समय को विभिन्न विषयों, क्रियाओं एवं कक्षाओं के बीच प्रदर्शित किया जाता है, वो टाइम टेबल कहते हैं। टाइम टेबल क्या है भाई? टाइम टेबल वो प्रपत्र है, वो पेपर है या फिर वो टेबल है जिसके माध्यम से हम विद्यालय के पूरे दिन की योजनाओं का समय, विषय, क्रियाएं निर्धारित करते हैं कि कब कौन सा क्या होना है। ठीक है, ये टाइम टेबल की बात हो गई। टाइम टेबल की बात और परिभाषाएं देखेंगे। डॉक्टर एस एन मुखर्जी ने कहा था कि समय सारणी वह दर्पण है जिसमें विद्यालय के समस्त कार्यक्रम प्रतिबिंबित होते हैं, जिसमें वो इमेज के रूप में दिखाई देते हैं। टंडन एवं त्रिपाठी जी ने कहा था कि यह वह योजना अथवा तालिका जिसमें विद्यालय के दैनिक क्रियाओं, विषयों, कक्षाओं एवं समय का विभाजन दर्शाया जाता है, उसे समय सारणी कहते हैं। स्क्रीनशॉट लेते हुए चलेगा, पीडीएफ में भेज दूंगा। समय सारणी के महत्व देख लीजिए और समय सारणी के सिद्धांत देख लीजिए। महत्व क्या है भाई, आपको विद्यालय के कार्यक्रमों का ज्ञान हो जाएगा। कुछ बहुत ज्यादा थियरी तो नहीं हो रहा ना। देखिए एग्जाम टाइम है, आप एक बार इसको देख लीजिएगा। मैं भी कोशिश करता हूँ कि बहुत थियरी ना चलूं, मैं बस कोशिश करता हूँ कि बात करते हुए चला जाए। तो <clears throat> अब जनरल से सोचिए कि टाइम टेबल आपके पास है, उससे क्या फायदा हो सकता है। तो पहले बात तो आपको पता चलेगा कि आ, कौन से समय पे विद्यालय का क्या काम चल रहा है, कौन से क्लास में क्या सब्जेक्ट चल रहा है। निरीक्षण की सुविधा होगी, कार्य वितरण में समानता, कहीं ऐसा तो नहीं एक टीचर को एक ही समय पे दो क्लास नहीं हो सकता ना, आप टाइम टेबल बनाएंगे तो वो सेट रहेगा। थकान का भी आप ध्यान रखेंगे, नैतिक गुणों का विकास करेंगे। कार्य ये फिर हाँ, समय एवं श्रम का सदुपयोग, समय का भी सदुपयोग, श्रम का भी सदुपयोग, कुशल कार्य कुशलता में वृद्धि, कार्यों में नियमितता, अनुशासन। अब यहाँ पे टाइम टेबल की बात की जाती है तो आपने अक्सर देखा होगा कि जो टफ सब्जेक्ट जैसे मैथ हो गया, फिजिक्स हो गया, उसको शुरू में रखते हैं, फिर बीच में कुछ लैंग्वेज के सब्जेक्ट जैसे इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत, इसको रख देते हैं। लास्ट में वो सब्जेक्ट जैसे खेल की गेम अक्सर लास्ट में रखते हैं क्योंकि बच्चे थक जाते हैं। सुबह सुबह एनर्जेटिक रहेंगे तो मैथ और साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री जो पढ़ना होगा पढ़ लेंगे। फिर उसके बाद धीरे धीरे इस तरीके से टाइम टेबल बनाया जाता है। कुछ सिद्धांत है उसको ध्यान रखना है, जैसे विभागीय नियमों का सिद्धांत। ये जो मैंने नियम बता रहा हूँ इस तरीके से ये विभागीय नियम है। शिक्षकों के हितों का ध्यान रखना है कि कौन से शिक्षक कब आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कौन से शिक्षक कौन से पढ़ा सकते हैं। व्यापकता होना चाहिए टाइम टेबल में, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने लगातार साइंस ही रख दिया, एक दिन पूरा साइंस रख दिया, अगले दिन ह्यूमैनिटी रख दिया, तो इस व्यापकता होनी चाहिए। विभिन्नता का सिद्धांत होना चाहिए। साधनों की उपलब्धता भी देखेंगे, फिजिक्स लैब रखना है तो आपने एक ही साथ चार क्लास को फिजिक्स लैब नहीं रख देंगे, ये साधनों की उपलब्धता देखेंगे। थकान का ध्यान, मौसम का ध्यान, लचीलापन का ध्यान। टाइम टेबल में थोड़ा बहुत फ्लेक्सिबिलिटी रहता है कि ठीक है आप थोड़ा पांच मिनट दस मिनट आगे पीछे, तो इस तरीके का आप ध्यान रखेंगे, इस तरीके से आप रखेंगे। लास्ट पॉइंट होने वाला है दोस्तों, फिर हम इस वीडियो को समाप्त कर देंगे, वो है पाठ्य सहगामी क्रियाएं।
पूछे जाने वाला सवाल है। पाठ्य सहगामी क्रियाएं का मतलब जो आपका पठन पाठ्य होता है, जो आप बच्चों को पढ़ाते हैं, उसके साथ साथ चलने वाली क्रियाएं पाठ्य सहगामी क्रियाएं होती हैं। पाठ्य सहगामी क्रियाओं का अर्थ पाठ्य सहगामी क्रिया उन क्रियाओं से जो पाठ्यक्रम के साथ साथ विद्यालय में कराई जाती है, ठीक है। इन क्रियाओं का उतना ही महत्व है जितना कि कक्षा में पढ़ाई जाने वाली वस्तुओं। इन क्रियाओं को ही पाठ्य सहगामी क्रिया कहते हैं। समझ में आ गया ना, पाठ के पढ़ाई के साथ साथ चलने वाली क्रियाएं को पाठ्य सहगामी क्रियाएं कहते हैं। क्या फायदा क्या है, उद्देश्य क्या है? छात्रों में निहित प्रतिभाओं की खोज करना। बहुत सारे ऐसे बच्चे जो अच्छे सिंगर होते हैं, बहुत अच्छे डांसर होते हैं, बहुत अच्छे स्पोर्ट्समैन होते हैं, बहुत अच्छे एथलीट्स होते हैं, बहुत अच्छे पोएट्स होते हैं, बहुत अच्छे राइटर्स होते हैं। तो इन चीजों को जानना, इन चीजों को जानना। अतिरिक्त शक्तियों का समुचित उपयोग, ठीक है, छात्र अतिरिक्त शक्तियों का समुचित उपयोग करके क्रियाएं कर लेते हैं। शैक्षिक दृष्टि से महत्व यह है दोस्तों कि एक दूसरे से प्रेम, सद्भाव, कोऑपरेशन, लीडरशिप, ये चीजें भी झलकती हैं। जब बच्चे एक साथ खेलते हैं तो ये चीजें भी वहां से झलकती हैं। अभी मैं एक एग्जाम्पल दूंगा। मेरी एक दोस्त है जो अच्छे स्कूल में पढ़ाती हैं, उन्होंने मुझे एक एग्जाम्पल दिया था, वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। विशेष रुचियों का विकास, बच्चों के अंदर अलग के इंटरेस्ट भी होता है। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा पढ़ने में बहुत अच्छा नहीं है तो वो अपने आप को लो फील करेगा, लेकिन वही स्पोर्ट्स में जहां बेहतर करेगा तो आपको कॉन्फिडेंट फील करेगा। तो ये कॉन्फिडेंट उसको स्कूल आने, स्कूल पढ़ने, इसमें भी फायदा करेगी। तो विशेष रुचियों का विकास दोस्तों, विशेष रुचियों का विकास। सामाजिक दृष्टि से भी महत्व है कि समाज के प्रति वो जागरूक होंगे, यू नो, एक दूसरे से भेदभाव खत्म होगा, समानता बढ़ेगी, प्रेम बढ़ेगा, तो ये उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। नैतिक दृष्टि से महत्व है कि छात्र में वफादारी, ईमानदारी, नियमों का पालन करना, ये सारी चीजें भी सीखते हैं बच्चे। Thank you so much for watching this video. Let me finish this video. Before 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 finishing this video, I would like to uh, share a story with you. Share a story with you. Like मेरी एक दोस्त uh, वो टीचर है स्कूल में, बहुत अच्छे स्कूल में है, उनकी भी एक अलग स्टोरी है। वो उस स्कूल में क्लास सिक्स में एडमिशन के लिए गई थी, तो उनका एडमिशन नहीं हो पाया था, इंटरव्यू में फेल हो गई थी। बाद में इसी स्कूल में वो टीचर बन गई। मतलब that was a proud moment for her. Okay, तो उन्होंने बच्चों को ऐसे लिखने के लिए कहा कि आपको एप्पल के बारे में कुछ चीजें लिखनी है। तो सारे बच्चे एप्पल्स के बारे में, एप्पल के बारे में, apple is my favourite fruits, ये फायदे होते हैं एप्पल के, वो फायदे होते हैं, सबने लिखा था। एक बच्ची थी उसी की क्लास में, एक लड़की थी, वो बहुत इंटेलिजेंट नहीं है पढ़ने में, लेकिन उसने जब एप्पल के बारे में लिखा था तो उसने एक पॉइंट वहां पे मेंशन किया था, मेंशन किया था कि दोस्तों एप्पल वो फ्रूट है, हम ग्रेविटी को पढ़ते हैं, ग्रेविटी को पढ़ते हैं और ग्रेविटी एप्पल से जुड़ा हुआ है। कहा जाता है कि न्यूटन एक एप्पल के पेड़ के नीचे बैठे थे और उनके सर पे एप्पल गिरा, तो उन्हें ये ख्याल आया कि ये एप्पल नीचे ही क्यों गिरा, ये वापस वायुमंडल में क्यों नहीं चला गया। तो बात यह है कि वो सिक्स या सेवेंथ क्लास की बच्ची थी, आई थिंक सेवेंथ क्लास में इस तरीके की थॉट उस समय ले आना और अपने एसे में इस चीज को मेंशन करना, यह दर्शाता है कि उसकी उसकी थिंकिंग पावर कितनी अच्छी है।
उसकी हम या आप अगर ऐसे लिखें एप्पल पे तो इतनी दूर तक सोच पाएंगे ये भी मुमकिन नहीं है, मगर वो लड़की वहां तक सोची, सेवन्थ क्लास में थी आई थी, तो वहां तक वो सोची और इस चीज को वहां पे मेंशन किया। और इस चीज से वो जो मैम थी, जो टीचर थी, वो बहुत इंप्रेस हुई कि बच्ची की सोच वहां तक गई। और वास्तव में यही दर्शाता है जो भी पाठ्य सहगामी क्रियाएं होती है ना, वो आपकी थिंकिंग पावर को बढ़ाती हैं, आपको आपको सोचने सोचने के लिए अवसर देती हैं और इससे आपको उनके टैलेंट का पता चलता है कि कौन कितना बेहतर होता है। So that was a very impressive. और ये एक ऐसी घटना है कि शी शेयर विथ मी कि ऐसी चीजें थी क्लास में और मुझे भी अच्छा लगा और मुझे भी हमेशा ये याद रहता है, इसलिए मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। तो ये होती है बच्चों की थिंकिंग पावर, कैपेसिटी, उनका इंटरेस्ट। आप नहीं समझ सकते कि कौन बच्चा कितना इंटरेस्ट, हो सकता है कि वो बच्ची पढ़ने में अच्छी ना हो, नंबर्स उसके अच्छे ना होता, बट ये thought power that that was a really appreciative, मतलब सराहनीय था। तो मैं सोचा कि आप तक शेयर करूं। चलिए, बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। एक बार चलिए, बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। मैं आशा करता हूँ आपको भी पसंद आई होगी। फायदेमंद तो डेफिनेटली है, एग्जाम में डेफिनेटली आपको ऐसे सवाल देखने को मिलेंगे और मैं आशा करता हूँ आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ। बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। लाइक कर दीजिएगा, नहीं जुड़े चैनल सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाएगा। ये सारी चीजें मैं कहना भूल जाता हूँ क्योंकि मुझे उम्मीद है कि अगर आपको पसंद आए होगी तो लाइक कर देंगे और सब्सक्राइब कर लेंगे, और नहीं पसंद आएगी तो मैं हजार बार चिल्लाऊं आप तब भी नहीं करेंगे। बहरहाल like subscribe is a different thing. अगर आप यहाँ तक अभी तक हैं, यही मेरे लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी है, यही मेरे लिए कॉम्प्लीमेंट है। तो अगर आप यहाँ तक हैं तो आप एक बार एक काम कर दीजिएगा, मैं अक्सर कहता हूँ, मैं अक्सर, चलिए आप एक बार फिर से आप अपने फेवरेट सब्जी, वेजिटेबल्स कौन सा आपको पसंद है दोस्तों, आपको वेजिटेबल्स कौन सा पसंद है आप वो हमें कमेंट में बता दीजिएगा, जिससे हमें ये पता चलेगा कि कौन सी सब्जी आपको पसंद है। ये पता चलेगा हाँ इतने लोगों ने यहाँ तक देखा है। मुझे पर्सनली दोस्तों भिंडी बहुत पसंद है, भिंडी की सब्जी, स्पेशली भिंडी की भुजिया बहुत पसंद है, और आलू परवल की मसाले वाली सब्जी मैं बहुत अच्छा बनाता हूँ, you know, तो मुझे भिंडी की भुजिया बहुत पसंद है, आलू परवल की मसाले वाली सब्जी बहुत पसंद है। आपको कौन सी सब्जी पसंद है? सब्जी की बात मतलब सब्जी बताना, हरी सब्जी बताना। करेले वाले thank you so much जो करेले खाते हो, आप कमेंट में बताइए। चलिए बहुत शुक्रिया, मिलेंगे अगले वीडियो में अन्य टॉपिक के साथ। खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, कमेंट में राय प्रतिक्रिया देना ना भूलें, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।